सो MP MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश नर्सिंग वालों के लिए एक साथ डबल गुड न्यूज़ यहाँ पे जारी हो चुकी है। पहला गुड अपडेट आप यहाँ पे देख सकते हो, आपके लिए नर्सिंग की सीधी भर्ती आ चुकी है, फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पर 500 पोस्ट आपकी रहने वाली है। इसी प्रकार दूसरा आप यहाँ पे देख पा रहे ये भी आपके मध्य प्रदेश का ही रहने वाला है और यहाँ पे 480 पोस्ट रहने वाली है और इनके भी फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। सो बेसिकली यहाँ पे हम आपको बताएँगे कि ये फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है और फॉर्म को कौन-कौन भर सकता है, इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है और यहाँ पर कट ऑफ क्या रहने वाला है, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहने वाला है। तो मध्य प्रदेश नर्सिंग वालों लाइक तो बनता है, इलेक्शन के टाइम पे, चुनाव के टाइम पे ये मध्य प्रदेश सरकार का सबसे बड़ा तोहफा रहने वाला है और यहाँ पर प्रत्येक कैटेगरी के लिए ये भर्ती होने वाली है, जैसा कि अनरिजर्व वालों के लिए, ए डब्ल्यू एस वालों के लिए, ओबीसी वालों के लिए, एस सी एस टी वालों के लिए, फिजिकल हैंडीकैप्ड वालों के लिए, सभी को मौका यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं वैकेंसी के बारे में। और अगर आपके रिलेटिव में, फ्रेंड सर्किल में नर्सिंग बैकग्राउंड से कोई है तो उनको भी इन्फॉर्म कर देना, क्योंकि ऐसे मौके बार-बार नहीं आया करते। अब चलो, पहली वैकेंसी है 500 पदों वाली सीधी भर्ती और यहाँ पे अनरिजर्व का देखो आप, इसमें महिलाओं के लिए अलग से पोस्ट है और पुरुषों के लिए अलग से है, यानी कि दोनों को मौका यहाँ पर मिलने वाला है। तो इसका पीडीएफ मैं ओपन कर लेता हूँ। ओके, सो फाइनली ये पीडीएफ ओपन हो चुका है और मैं आपको लाइव फॉर्म अप्लाई करके भी दिखाऊँगा, जिससे आपको थोड़ा सा ट्रस्ट हो जाए। और मध्य प्रदेश वालों के लिए इससे बड़ी और क्या खुशखबरी हो सकती है, काफ़ी दिनों से इंतजार था। तो ये लीजिए, ये पूरा पीडीएफ आपके सामने 2023-24, ठीक है। और ये रूल बुक यहाँ पे जारी कर दी है, ये देखिए, national health mission Madhya Pradesh Bhopal, ठीक है। और ये महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए, ये देखिए आयु सीमा आ गई, मूल निवासी यहाँ पर मध्य प्रदेश का होना चाहिए। ऑनलाइन जो फॉर्म है 20 अक्टूबर से 16 नवंबर 2023 तक आपके रहने वाले हैं। तो 16 नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। सो यहाँ पे जो 500 पदों पे जो पोस्ट थी उसकी बात हम यहाँ पर कर रहे हैं और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 16 नवंबर 2023 रहने वाली है। आयु सीमा की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 21 से 40 रखा गया है और आपको छूट भी मिलेगी 5 साल की, ठीक है, गवर्नमेंट द्वारा। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं, ये पूरा टाइम टेबल आप देख सकते हो, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगने वाले हैं, ये पूरा अपडेट इसमें आ चुका है।
अब यहाँ पे गौर कीजिए कि आवेदक को मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना अनिवार्य है। तो हमारे अधिकतर प्रिय विद्यार्थी मध्य प्रदेश के ही है, एमपी के ही है, तो आपके लिए गवर्नमेंट ने सिर्फ आपको ही मौका दिया है कि ये सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश वालों को ही मिलना चाहिए मौका। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि लड़कियों को, गर्ल्स को 33% का रिजर्वेशन पहले से ही यहाँ पर आरक्षित सीटें कर दी कि ये तो उनके लिए फिलअप करनी है। अब यहाँ पे इसके ऑफिशियल साइट पर भी जाके मैं दिखाऊंगा, बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके लिए क्या-क्या योग्यता चाहिए। पहले तो मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। ओके, सो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे ये इसकी ऑफिशियल साइट रहने वाली है, I form M P online government dot in. Refresh करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ लाइव प्रूफ, ठीक है। ये इस प्रकार का ओपन हो जाएगा आपका एम पी ऑनलाइन का वेबसाइट। लिंक तो देखो हम टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो दे रखा है ना वहाँ पे। अब यहाँ पे देखो ये काफ़ी सारी वैकेंसी आपको दिख जाती है जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो जिस वैकेंसी में आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो हमको यहाँ पर व्यू ऑल नोटिफिकेशन में क्लिक करना है, व्यू ऑल नोटिफिकेशन पे, तो ये जितने भी नोटिफिकेशंस होंगे सारे ओपन हो जाएंगे। तो हमको देखना है आपका स्टाफ नर्स का, सी एच ओ का, थोड़ा ये रहा, ये रहे आपके नोटिफिकेशन, ये देखिए, ठीक है। और 136 नंबर पे चले जाना है फिर आपको 136 पे, 136 ये रहा, ये नोटिफिकेशन रहा, ये देखिए नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, क्लियर। तो चलिए नोटिफिकेशन वगैरह और आपका यहाँ पर सीबीटी बेस एग्जाम होगा, इसकी तो तैयारी हम करवाए देंगे। MKS ACADEMY APP पर स्टार्ट है, कंप्यूटर बेस आपका टेस्ट होगा। तो चलिए पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं। सो फाइनली ये डाउनलोड हो चुका है और इसका सारा टर्म एंड कंडीशंस हम देख लेते हैं। जैसे कि शैक्षणिक योग्यता में यहाँ पर कम्युनिटी हेल्थ का जो सर्टिफिकेट है वो मांगा गया है। बाकी यहाँ पर बी एस नर्सिंग ये देखिए, और पोस्ट बी एस नर्सिंग और जी एन एम ये अप्लाई कर सकते हैं। आयुष्मा मैंने आपको यहाँ पर दिखा रखा है और यहाँ पर भी नीचे भी इन्होंने मेंशन कर रखा है कि ये विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने यहाँ पर, अगर आपने प्राइवेट से किया है, जैसे होता है ना डिस्टेंस से, अगर रेगुलर में किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। B S nursing, G N M और post B S nursing, B A M S वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। नर्सिंग वाले तो सारे करेंगे अप्लाई, और ऑफिशियल साइट ये वाली रहने वाली है M P online dot government dot in. अब यहाँ पे बात कर लेते हैं आपके एग्जाम पैटर्न की कि एग्जाम कैसा रहेगा, कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे, कितने क्वेश्चन आएंगे, कितना टाइम मिलेगा। तो ये सारा इन्होंने यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी मेंशन कर रखा है। तो क्वेश्चंस आपसे कितने पूछे जाएंगे, 100 क्वेश्चन।
सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे। प्रत्येक पर्सन के उत्तर के चार विकल्प रहेंगे, चार ऑप्शंस रहेंगे, जैसा कि हम MKS अकेडमी ऐप पे तैयारी करवाते हैं ना, सेम वैसा ही। प्रत्येक पर्सन एक अंक का होगा और पूरा पेपर सौ नंबर का रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप बोलेंगे कि सौ क्वेश्चंस को हल करने के लिए कितना टाइम मिलेगा, तो दो घंटे का टाइम आपको मिलेगा। दो घंटे में हंड्रेड क्वेश्चन आपको करने हैं। अब यहाँ पे आप बोलेंगे सर क्या नेगेटिव मार्किंग भी है या नहीं है, तो नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कर दो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है। अब बात कर लेते हैं आपके कट ऑफ को लेके कि कट ऑफ कितना रहने वाला है। तो यहाँ पे देखो, ऑनलाइन जो एग्जाम होगा उसकी न्यूनतम जो परसेंटेज है चालीस परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। कम से कम इतना तो आ ही जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, क्योंकि आपने MKS academy application download किया हुआ है। नहीं किया है तो लिंक नीचे दे रखा है, क्योंकि फॉर्म का अपडेट, नोटिफिकेशंस, तैयारी सब कुछ यहीं पर आपको मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इसका। और भी इनके मापदंड है उनको देख लो। देखो, परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रैंकिंग मेरिट सूची निर्धारित की जाएगी, रैंक के आधार पर, और यहाँ पर सीट पर प्रवेश दिया जाएगा। और भी यहाँ पर देख लो, जिस उम्मीदवार की उम्र ज़्यादा होगी मेरिट में उसी को ऊपर रखा जाएगा। और यहाँ पर सम्मान अगर आपके नंबर रहते तो दसवीं और बारहवीं का जो है ना वो परसेंटेज यहाँ पे देखा जाएगा। तो ये रहता है रैंक का। तो देखो, और प्रवेश प्रक्रिया क्या रहने वाली है, तो एमपी ऑनलाइन के माध्यम से उम्मीदवार अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। और यहाँ पर उम्मीदवार के मूल दस्तावेजों के सत्यापन। अब यहाँ पे आप बोलेंगे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए, तो डॉक्यूमेंट्स में आपका एक तो दसवीं का मार्कशीट चाहिए, एक बारहवीं का मार्कशीट चाहिए, एक नर्सिंग का जो डिग्री डिप्लोमा आपने कर रखा है वो डिग्री डिप्लोमा, और रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट, और ID proof, passport size photo, ये सारा चाहिए, ठीक है। और भी चलो यहाँ पे देख लो, पीस वगैरह देख लो, बंद पत्र भी है, और पीस में आपको बता दूँ पाँच सौ समथिंग रहने वाली है, ठीक है, पाँच सौ समथिंग। तो इतना सा फॉर्म का पीस आपका रहने वाला है। और भी यहाँ पर देख लो, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। स्टाइपेंड कितना मिलेगा, ये स्टाइपेंड यहाँ पे दिखा रखा है। और बेसिक वेतन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है, फोर्टी थ्री थाउजेंड आपको सैलरी यहाँ पे मिलेगी। तो ये देखिए, क्योंकि आपका जो पोस्ट रहने वाला है ना वो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर आप बनने जा रहे हो, community health officer C H O की ये भर्ती है। तो यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार सात सौ तो अलग वेतन मिलेगा और पंद्रह हज़ार आपको अलग वेतन मिलेगा। तो दोनों के मिला के आपके पास फोर्टी थ्री थाउजेंड हो गए, इतना वेतन आपको पर मंथ मिलेगा। अब यहाँ पे देखो, इन्होंने परीक्षण केंद्र की सूची भी यहाँ पे जारी ये देखो कर रखी है। उज्जैन में साठ है, जबलपुर में भी साठ है, हर जगह ग्वालियर में देख लो, सिवनी में देख लो, जबलपुर, इंदौर, भोपाल, हर जगह साठ रहने वाली है यहाँ पर परीक्षण सीटें।
480 के बाद दूसरी वैकेंसी 500 वाली, जहाँ पर भी 33% का रिजर्वेशन है और ये भी शानदार वैकेंसी है। दूसरी वाली भी एक साथ दो भर्तियाँ निकाल दी गवर्नमेंट ने। और मैंने पहले बोला था कि सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है तो पूरा बेनिफिट आपको मिलेगा। ये सीधी भर्ती है, देख लो, ठीक है। और जो पोस्ट है उसका नाम है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, ठीक। तो B S nursing, post B S nursing और जी एन एम वाले अप्लाई करेंगे। आयु सीमा यहाँ पर 21 से 40 वही सेम रखा गया है और जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो 16 नवंबर रहने वाली है। तो प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपने भी B S nursing G N M कर रखा है या फिर पोस्ट बी एस नर्सिंग कर रखा है, आपके रिलेटिव ने कर रखा है, तो उनको इन्फॉर्म कर देना। शानदार वैकेंसी सीधी भर्ती रहने वाली है और इसका लिंक और पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पर डाल देंगे, MKS ACADEMY APP पर डाल देंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका दे रखा है। कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।